So hello students, welcome in this new video. और आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक है वो है हमारा history का टॉपिक है राजपूत काल। और ये मध्यकालीन भारत इतिहास का जो टॉपिक है जो कि SSC, UPSC, railway, PSC, banking, police किसी भी एग्जाम से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो पर डिस्कस करेंगे, ताकि अगर राजपूत काल से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग उसे ईजिली अटैम्प्ट कर सकते हैं। और यदि आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे प्रेस करना ना भूलें। उससे होगा क्या कि मेरे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, मैं चंदवार का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में किसके मध्य हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर था वो है चंद जयचंद्र एवं मोहम्मद गौरी के बीच हुआ था, तो बीस का राइट आंसर है। सेकेंड क्वेश्चन है, किस पाल शासक को गुजराती कवि सोड़दल शोड़ूदल ने उत्तरापथ स्वामिनी कहा है? इसका जो राइट आंसर है वो है धर्मपाल, सी नंबर। पूर्व मध्यकालीन भारतीय इतिहास में सात सौ पचास ईस्वी से लेकर बारह सौ ईस्वी तक का समय मुख्यतः माना जाता है उत्तर के संदर्भ में, तो इसका राइट आंसर है राजपूत काल। क्वेश्चन नंबर फोर है, सात सौ पचास ईस्वी में बंगाल के पाल शासक की स्थापना करने वाले गोपाल ऐसे शासक थे जिन्हें आ, क्या का, इसका राइट आंसर क्या है, आ, क्या चुना गया? तो संपन्न वर्ग के लोगों में चुना गया, नहीं चुना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सात सौ बारह ईस्वी में सिंध पर अरबों के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है D number Dahir. Question number six है, प्रतिहार स्वयं को खालिस्तान का वंशज मानने थे जो राम प्रतिहार अर्थात द्वारपाल थे। इसका राइट आंसर जो है वह है लक्ष्मण। क्वेश्चन उन्नीस है हमारा, सर्वप्रथम भारत में जजियों पर जजिया कर लगाने का श्रेय सिंध के विजेता मोहम्मद बिन कासिम को दिया गया जाता है, और उसने किस वर्ग को इस कार्य से पूर्णतः मुक्त कर रखा? तो इसका जो राइट आंसर है ब्राह्मणों को। कर्पूर मंजरी नाटक के रचयिता राजशेखर को किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया? तो इसका जो राइट आंसर है महेंद्र पाल ने। क्वेश्चन नंबर नौ है, दिल्ली का, जिसे हम दिल्ली कहते हैं, नगर की स्थापना की थी, तो इसका जो राइट आंसर है तोमर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दसवां, किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार वंश की अल गुजर एवं इस वंश के शासकों को बैर कहकर पुकारा था? तो इसका राइट आंसर है आलम सूदी। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, उस शासक का नाम क्या है जिसके विजय संबद्ध का निर्माण कराया था? तो विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? तो राणा कुंभा ने। सी इसका राइट आंसर है। कल्हड़कृत राजतरंगी में कुल कितने तरंग हैं? तो इसका राइट आंसर है सी आठ। कल्हड़कृत राजतरंगी में कुल आठ तरंग है। क्वेश्चन नंबर तेरह है हमारा, निम्न में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? तो इसका राइट आंसर है अरब। क्वेश्चन नंबर चौदह है, मोडेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है गुजरात डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पंद्रह है, पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में से किसने लिखा था? तो इसका रा, जो राइट आंसर है चंदवर दाई, ए नंबर। सोलवा है, ओदंतपुरी विश्वविद्यालय बिहार शरीफ नालंदा जिला का मुख्यालय बिहार में जो है का संस्थापक था, तो इसका राइट आंसर है सी गोपाल। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, वर्ष ग्यारह सौ ईस्वी में निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखता है कौन सा है? इसका राइट आंसर है त्रिभुवनेश्वर लिंगराज, ये इसका राइट आंसर है। अठारहवां, जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण मिलता है, तो इसका राइट आंसर है दिलवाड़ा में, सी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, दिलवाड़ा का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दिलवाड़ा का मंदिर आबू पर्वत में है, बी इसका राइट आंसर। खजुराहो के मंदिरों का संबंध है, तो खजुराहो के जो मंदिरों का संबंध है उसका है वैष्णव संप्रदाय से, शैव संप्रदाय से और जैन संप्रदाय से, तीनों से हैं। लास्ट नेक्स्ट बात करते हैं, खजुराहो में स्थित मंदिरों का निर्माण किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर है चंदेल राजपूत ने। गुर्जर प्रतिहार के उज्जैनी शाखा का संस्थापक कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है नागभट्ट एक, फर्स्ट, पहला, प्रथम। विजय स्तंभ का कहाँ स्थित है? तो विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ में स्थित है। लिंगराज मंदिर की नींव डाली थी, तो लिंगराज मंदिर की नींव ययाति केसरी ने, सी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, कायस्थों का एक जाति के रूप में प्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो इसका राइट आंसर है ओसनम स्मृति। नेक्स्ट है हमारा, सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईस्वी में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर है भीमदेव प्रथम। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कश्मीर पर लगभग पचास वर्षों तक शासन करने वाले, लगभग पचास वर्षों तक शासन करने वाले वाली नानी दिद्दा मूल रूप से किस वंश की राजकुमारी थी? तो इनका जो राइट आंसर है लोहार वंश की। नेक्स्ट है, हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी है? इसका जो राइट आंसर है विज्ञानेश्वर ने लिखा है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, किसने स्मृति ग्रंथ दान सागर एवं ज्योतिष ग्रंथ अद्भुत सागर की रचना की है? तो बल्लाल सेन, बल्लाल सेन भी इसका राइट आंसर है, जिन्होंने दान सेन, ज्योतिष ग्रंथ अद्भुत सागर की भी रचना की। स्मृति ग्रंथ है दान सागर और ज्योतिष ग्रंथ है अद्भुत सागर। ब्लैक पंगोड है तो को ये कोणार्क है में, कहाँ है? कोणार्क में। इकतीस है, किसने कुलीन प्रथा कुलीनतावाद का आरंभ किया? तो इसका राइट आंसर है बल्लाल सेन। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, राजस्थान के इतिहास का प्रेरणा प्रेरणता किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है कर्नल टाड को। तैंतीसवां है, सेन वंश का संस्थापक कौन था? तो सेन वंश का संस्थापक सामंत सिंह सी इसका राइट आंसर है। कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर है रा, राष्ट्रकूट विजयालय जो है ये नहीं है। बाकी गढ़वाल चंद्रदेव, चंदेल, नफू चंदेल और कलचुरी कोकलक ये सभी सुमेलित है। पैंतीस नंबर की बात करता है, पाल वंश के पतन के बाद बंगाल का राजनीतिक नेतृत्व प्रदान किया, तो इसका राइट आंसर है सेन वंश ने, सी। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स, हरि केली नाटक का रचयिता कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है चौहान शासक विग्रह राज चतुर्थ, जिसे हम क्या बोलते हैं, बीसल देव। थर्टी सेवन, रामपाल चरित किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर है संध्याकर नंदी, बी। नेक्स्ट है हमारा अड़तीस, किस नाटक के कुछ अंश अढ़ाई दिन का झोपड़ी मस्जिद की दीवारों पर अंकित है? तो इसका नाम है हरि केली, सी इसका राइट आंसर है। हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक दाए भाग के रचयिता कौन है? तो इसका जीमूत वाहन, बी इसका राइट आंसर है। चालीसवां है रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन खिलजी की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, इसके पति का नाम क्या था? राणा रतन सिंह। रानी पद्मिनी के। नौवीं सदी में भारत आए अरब यात्री सुलेमान ने किस साम्राज्य का रुहमा कहकर संबोधित किया था? तो इसका राइट आंसर है पाल, सी नंबर। विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर है धर्मपाल। किस प्रतिहार शासक ने आदिवराह की उपाधि धारण की है? तो मिहिर भोज ने। निम्नलिखित में से किस मंदिर परिषद के एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति कहा जाता है? तो इसका कंदरिया महादेव मंदिर, ये राइट आंसर है। राष्ट्रकूट वंशी की राजधानी थी, तो इसका राइट आंसर मालखंड मालखेता। फोर्टी सिक्स, निम्न में से किसे नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो इसका राइट आंसर है लक्ष्मण सेन को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, गीत गोविंद के रचनाकार जयदेव किसकी सभा को अलंकृत करते हैं? इसका राइट आंसर है लक्ष्मण सेन, बी नंबर। किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? धर्मपाल, इसका राइट आंसर है। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था, तो इसका दंती दुर्ग, दंती दुर्ग दंती वर्मन द्वितीय। पचासवां, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली से निर्मित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है नागर सिंह। तो हमारे चोल सॉरी पाल तो हमने इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे सभी हमने डिस्कस कर लिए हैं। और यदि आप लोगों को किसी भी तरीके का डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हैं। और यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिए और नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसे प्रेस कीजिए। Thanks for watching. Like share करना ना भूलें। मिलेंगे इसी तरह किसी नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में।